रांची की जनता के लिए एक अच्छी खबर है, यदि आप आंखों से संबंधित रोगों से परेशान हैं तो रांची में गडुर आई हॉस्पिटल का शुरुआत हो चुका है। इसकी विस्तृत जानकारी अस्पताल की फाउंडर डॉक्टर अभिषेक कुमार सिंह ने रफ्तार के संवाददाता शंकर ठाकुर से रूबरू होकर दी। देखिए पूरी रिपोर्ट।
कहते हैं दुनिया में अगर भगवान के बाद कोई भगवान के रूप में देखा जाता है तो वो डॉक्टर ही है। जी मैं बात करता हूँ गरुड़ आई हॉस्पिटल के जो फाउंडर है डॉक्टर अभिषेक कुमार सिंह, उनसे मैं बातें करूँगा, सीधे जुड़ूँगा और स्वास्थ्य के बारे में कई जानकारियाँ मैं लूँगा। अभिषेक जी, सबसे पहले आपको बधाई हो कि आपने एक नया हॉस्पिटल आई का ओपनिंग किया आज से। इसको कैसे देख रहे हैं, समाज के लिए कैसे आप क्या अलग से लाएंगे?
देखिए, पहले तो आपका धन्यवाद आए और हमारा विचार जानने का आपने जो प्रयास किया, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और मेरा ये विजन जो है गरुड़ को लेके, मेरा ऑलरेडी एक हॉस्पिटल है मीनाक्षी नेत्रालय, जो पिछले पंद्रह साल से आ, समाज को आँख से जुड़े हुए समस्याओं से उनको निजात दिला रहा है और एक सेवा भाव से हम लोग हॉस्पिटल रन कर रहे हैं। लेकिन गरुड़ का जो फीचर होगा, जो इसका प्रॉस्पेक्ट है, वो है कि हम समाज को कैसे मदद कर सकते हैं एक डॉक्टर के रूप में। पहला होता है कि आप अपने प्रैक्टिस के बारे में सोचते हो, आप अपने सुख सुविधा के बारे में सोचते हो, आप अपना नाम बनाने के बारे में सोचते हो, लेकिन इसका एक नया डायमेंशन होना चाहिए कि अब ये सब कुछ अगर आपको मिल गया तो आप सोचिए कि आपकी जीवन, आपकी जो आ, जो भी आपने सक्षमता प्राप्त किया है उसका फायदा समाज को कैसे ज़्यादा से ज़्यादा मिले। गरुड़ का जो आ, सबसे बड़ा चीज़ होगा कि अभी के टाइम में गवर्नमेंट हॉस्पिटल भी फीस जो है सौ रुपया रखने में नहीं, उससे ज़्यादा उनका फीस है। हंड्रेड रुपीज़ ओपीडी फीस होगा, पाँच हज़ार में भी फेको से सर्जरी का व्यवस्था होगा, आयुष्मान भारत, सारे इम्पैनलमेंट, और साथ ही साथ हम लोग बाहर जाके भी लोगों को इलाज करेंगे और ज़रूरत होगा तभी हॉस्पिटल में लाएंगे। एक हमारा जो जैसे कॉरपोरेट का सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है, वैसे हर एक इंसान का एक अपना सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होना चाहिए। तो डॉक्टर अभिषेक का भी जो सोसाइटी के प्रति जवाबदेही होनी चाहिए, मैं उस जवाबदेही को बड़ी शिद्दत से फुलफिल करना चाहता हूं। और यहाँ इस हॉस्पिटल में ऐसा नहीं है कि मान लीजिए हमने ट्रस्ट का हॉस्पिटल खोला, सौ रुपया ओपीडी फीस है, पाँच हज़ार में हम सर्जरी करेंगे तो साधारण रहेगा। किसी भी रांची के बड़े और बढ़िया हॉस्पिटल से किसी भी मामले में गरुड़ आई हॉस्पिटल आपको कम तो दिख नहीं रहा होगा। दूसरा चीज है कि यहाँ जो डॉक्टर होंगे, डॉक्टर का जो टीम होगा वो एम्स, शंकर नेत्रालय, बीएचयू और जो बड़े-बड़े और अच्छे-अच्छे हॉस्पिटल हैं जो इंडिया में, उसके जो प्रोडक्ट होंगे वो यहाँ पे काम करेंगे, ताकि हम सुपर क्वालिटी दे सके, बेस्ट क्वालिटी दे सके। साथ ही साथ हम रेट को ऐसा सब्सिडाइज रखें कि ज़्यादा से ज़्यादा समाज के लोग हमसे जुड़ सकें और वो एक सेवा भाव से, हम नहीं बोलेंगे कि मैं सेवा कर रहा हूँ समाज का, एक समय में लोग बोलेंगे छः महीना एक साल में कि नहीं ये जो हॉस्पिटल है सेवा भाव से बना है।
जिस तरीके से आपने ये बड़ा सा ड्रीम लेके निकला या समाज सेवा का, तो कहीं ना कहीं लोगों के बीच में एक हॉस्पिटल हो या शैक्षिक संस्थान हो, शैक्षणिक कॉमर्शियल के नज़र में देखते हैं, उसने उससे आप तो क्लियर कर लिए हैं। तो आप जैसे कि आयुष्मान कार्ड का भी बात कर रहे थे, आयुष्मान कार्ड में कैसे आपके साथ जुड़ेंगे लोग?
देखिए, जुड़ने का सीधा सा तरीका है। आ, आपके पास आयुष्मान हॉस्पिटल के बहुत सारे ऑप्शन हैं, आप ऑपरेशन करा सकते हैं। रांची में दस ऐसे हॉस्पिटल होंगे आई के जिनका जहां आयुष्मान कार्ड का फैसिलिटी है, लेकिन आपको आयुष्मान से ही कराना होगा तो वहाँ आप उस हॉस्पिटल से ज़्यादा जुड़ने का प्रयास कीजिएगा जहाँ पे लगेगा कि हमें सेटिस्फेक्शन हो रहा है इलाज करके, जहाँ लगेगा कि नहीं डॉक्टर या जो उनके स्टाफ या जो उनकी टीम है वो हमसे भावनात्मक रूप से जुड़ पा रहे हैं, जहाँ पे ये नहीं कि हमें ऑपरेशन करना है पैसा कमाना है, यहाँ पे ऑपरेशन करके एक हमारी जवाबदेही है। मैं डॉक्टर हूँ तो मेरी जवाबदेही है, मैं इस फील्ड का लीडर हूँ कि कैसे लोगों के आंख को ठीक किया जाए, और ये एक ऐसा दायित्व कि जो मैं अपने गर्दन पर लेना चाहता हूँ, अपने कंधों पर लेना चाहता हूँ। और ऐसा नहीं है कि गरुड़ एक हॉस्पिटल होगा। आप जस्ट इमेजिन कीजिए, ह्यूमन साइकोलॉजी को समझिए, अगर ये गरुड़ आई हॉस्पिटल अपना नाम ऐसा बना लिया कि नहीं ये सेवा भाव के लिए खुला है और रियली यहाँ सेवा होता है, हमें झारखंड के हर एक जिला में गरुड़ का एक ब्रांच खोलना है अगले पांच साल में। ये नहीं कि ये गरुड़ यहाँ खोला और खत्म कहानी, एक गरुड़ ही रहेगा। झारखंड के हर एक जिला में एक गरुड़ का ब्रांच अगले पांच साल तक होगा। ये हमारा विजन है इसको गरुड़ को लेकर। अब एक से पांच या एक से दस तभी यात्रा आप तय कर पाइएगा जब एक से लोगों को लगे कि यार मजा आया इलाज करा के, जुड़ के, और साथ ही जो भी और आजकल हॉस्पिटल जो है धीरे धीरे लोग डरने लगे हॉस्पिटल जाने में, इस भय को मुझे ब्रेक करना है। ये काम कोई कॉर्पोरेट हॉस्पिटल नहीं कर सकता है या कोई चेन ऑफ हॉस्पिटल चला रहा है वो इस जवाबदेही को नहीं ले सकता। मैं डॉक्टर हूं, उस मेडिकल प्रोफेशन से आप क्या किक मिल सकता है, कितना आपको मजा आ सकता है, वो मजा मैं फील किया हूं। उसको अगर शिद्दत से और लोगों के सेवा भाव से और उनके आंख के इलाज की जवाबदेही के हिसाब से अगर करेंगे तो जो आनंद आपको आएगा वो अद्भुत होगा। तो मैं उस आनंद को लेना चाहता हूं।
बिल्कुल साफ तौर से सही बात है। अब ये एक अंतिम क्वेश्चन है आपसे, जिस तरीके से आप देख रहे हैं चूँकि आई हॉस्पिटल है, आई हॉस्पिटल की बात करें तो आज के समय में जैसा भाग दौड़ की ज़िंदगी है, लोग की व्यस्तता है, उसमें अपनी जो फिटनेस है या बॉडी है, आई जैसे जो, जो सेंसिटिव चीज़ है उस पर केयर नहीं करते, क्या कहेंगे वैसे लोगों को आप?
आंख नहीं पूरे, अब समय ऐसा आ गया कि अगला पाँच, पाँच से दस साल आपके लिए आपका स्वास्थ्य सबसे महत्वपूर्ण होगा। कोरोना के बाद जो थोड़ा कोरोना वैक्सीन का प्रभाव हमारे शरीर पे और दिमाग पे पड़ा है, हर सजग व्यक्ति, हर वाइज इंसान को ये ध्यान देना चाहिए कि पहला फर्स्ट प्रायोरिटी आप अपना हेल्थ से दीजिए। प्रायोरिटी आपका प्रोफेशन भी हो सकता है, पैसा भी हो सकता है, नेम भी हो सकता है, फेम भी हो सकता है। आ, वैसे लोग जो ये सब के चक्कर में अभी भागेंगे और अपने स्वास्थ्य को बैक सीट पे अगर छोड़ देंगे तो वो बाकी काम करने लायक भी नहीं बचेंगे। तो आप अपने स्वास्थ्य का पूरा ध्यान रखिए। आई उसमें सबसे वाइटल ऑर्गन है, क्योंकि अब आप 10 और 20 लोगों के बीच में नहीं रहने वाले हैं। हस्बैंड वाइफ साथ में रहे ये बहुत बड़ी बात होगी। तो उसमें इंडिविजुअल अगर आप लाइफ लीड करते हैं तो आपका स्वास्थ्य आपका प्रायोरिटी होना चाहिए और उसमें विजन सबसे महत्वपूर्ण है। डिजिटल वर्ल्ड में अगर आप जो वर्चुअल वर्ल्ड का अगर आनंद लेना चाहते हैं तो विजन आपका बेहतर होना चाहिए और ये हमारी जवाबदेही है कि लोगों के लिए इसके लिए सजग करें और उनको हर चीज़ का कैसे सदुपयोग करना है, दुरुपयोग से बचना है, कैसे स्वस्थ रहना है, इस पर चर्चा परिचर्चा और बहुत सारे सेमिनार के थ्रू और कैंप के थ्रू मैं लोगों को साझा करते रहूँगा अपना विचार।
आप जैसा भी साफ तौर से देख रहे थे, सुन रहे थे कि गरुड़ आई हॉस्पिटल के जो फाउंडर मेंबर है डॉक्टर अभिषेक कुमार जी, इन्होंने साफ लफ्ज़ों में कहा कि हमारी डॉक्टर का जो दायित्व है मैं तो उसे निभाऊंगा और समाज के वो हर तबके को मैं अपनी जो योग्यता है उससे उनकी इलाज के लिए या उनके लिए लगाना चाहता हूँ। अपने सहयोगी दीपक के साथ संगठा को raftaar media के लिए।